Hello everyone, welcome to study zone. इस वीडियो में हम हरियाणा में हुए gramsachiv के पेपर को डिस्कस करेंगे। ये पेपर हुआ आपका 9 जनवरी 2021 को और ये आपका evening shift का पेपर है। इसमें हम math और reasoning के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो इसमें आपका पहला क्वेश्चन है, अगर एग्जामिनेशन को 125 लिखा जाएगा, यानी एग्जामिनेशन का कोड है 125, तो हार्ड वर्क, हार्ड वर्क का कोड क्या होगा? तो एग्जामिनेशन के आप सभी वर्ड्स की संख्या को अगर जोड़े, जैसे मान लो ई का मतलब होता है ई फिफ्थ प्लेस पर आता है, एक्स का आपका आ जाएगा, जैसे मान लो अगर एक्स आपका आता है 24 पर, 24 पर ए आपका फर्स्ट प्लेस पर आता है, तो इन सभी को आप जोड़ोगे तो 125 आएगा। तो ऐसे ही हार्ड वर्क के सभी डिजिट्स को जोड़ोगे जो उनकी प्लेस वैल्यू है, तो आपका आंसर आएगा 98। डी इसमें आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है सेकंड क्वेश्चन, आपको x की वैल्यू निकालनी है, तो इसको आप सोल्व करोगे तो 11 सेवन जा सेवेंटी सेवन और 4 7 से मल्टीप्लाई होगा 28, और तो इसमें x की वैल्यू आ जाएगी 28। सी इसमें आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इफ यदि एक संख्या का एक चौथाई की एक तिहाई 15 है तो उस संख्या का 3/10 क्या होगा? यानी एक संख्या का एक तिहाई का एक बटा चार पंद्रह है, यानी मान लो वो संख्या x है तो उसका एक तिहाई का एक बटा चार पंद्रह है, तो वो संख्या कितनी आ जाएगी? 15 गुणा में 3 गुणा में 4, तो ये संख्या वो है, तो संख्या का 3/10 आपको निकालना है। तो इसका 3/10 करेंगे, 3/10 कर देंगे इसको, तो ये आप इसको कैंसिल कर देंगे, फाइव थ्री जा और फाइव टू जा टेन और टू टू जा फोर्टीन। तो इसको आप सोल्व करोगे तो इसमें आपका जो है कैंसिल करने के बाद आपका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी 54, थ्री थ्री जा नाइन और आपका जो है नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, थ्री टू जा सिक्स। नेक्स्ट math का क्वेश्चन है इलेवेंथ क्वेश्चन, वर्तमान में अरुण और दीपक की आयु का अनुपात चार रेशियो तीन है, यानी प्रेजेंट टाइम में इनकी आयु कितनी है, 4 और 3 के रेशियो में है। और छह वर्ष बाद, छह वर्ष बाद अरुण की आयु 26 वर्ष होगी, तो 6 वर्ष बाद 26 है तो आज के टाइम में कितनी होगी, 20 वर्ष। तो आपको जो है वर्तमान दीपक की आयु बतानी है, तो यानी चार भाग, चार भाग किसके बराबर है, 20 के, यानी ये आपका जो है 5 गुना हो गया, फोर फाइव जा ट्वेंटी, तो दीपक की भी आयु कितनी आएगी, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, यानी 15 साल, 20 में आपका आंसर आएगा। नेक्स्ट आपका जो है क्वेश्चन है, इसमें क्वेश्चन नंबर 33, ये आपका जो है फ्लाई बी आंट यानी मक्खी, मधुमक्खी और चींटी, इसके लिए उपयुक्त शब्द चुनना है आपको। तो इसमें आपका आंसर आएगा इंसेक्ट या कीट, डी इसमें आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह संख्या चुनिए जो अन्य तीनों से भिन्न है। तो इसमें आपका जो है ये चार संख्या है, चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इनमें जो अलग है वो आपको बताना है। तो इसमें जैसे टू इंटू में टू फोर, तो हर एक डिजिट का जो है पहली डिजिट है उसको दो से मल्टीप्लाई कर दिया गया है। फोर टू जा एट, वन टू जा टू, एक को दो से गुना किया दो, तो इस प्रकार से ये संख्या बनी है। तो बीस में आपका आंसर आएगा। तो ये आपका जो है फाइव इंटू में टू टेन आगे नहीं लिखा हुआ है, तो ये आपका जो है आंसर आएगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, math का क्वेश्चन है फिफ्टी। एक व्यक्ति दो वर्ष के लिए चार प्रतिशत प्रति वर्ष साधारण ब्याज की दर से पांच हजार रुपये उधार लेता है। वह तुरंत उसे दो वर्ष के लिए एक अन्य व्यक्ति को छह एक बटा चार प्रतिशत वर्ष साधारण ब्याज की दर से, दोनों आपके सिंपल इंटरेस्ट है, साधारण ब्याज है, की दर से उधार देता है, तो उसके इस अंतरण में प्रति वर्ष यानी आपको एक साल का लाभ बताना है। तो इसमें आपका एक साल का लाभ कितना होगा, तो चार परसेंट की ब्याज से लिया और छह एक बटा चार के जो है उसने जो है प्रॉफिट पर दिया, तो इसे लाभ कितना हुआ टू पॉइंट टू फाइव परसेंट, एक साल में इतना परसेंट लाभ हुआ। तो यही आपको निकालना है, पांच हजार का टू पॉइंट टू फाइव परसेंट, तो परसेंट हटाएंगे अपॉन में फाइव थाउजेंड इंटू में टू टू फाइव पॉइंट हटाएंगे अपॉन में हंड्रेड और परसेंट का भी नीचे हंड्रेड लगा देंगे। तो दो जीरो से दो जीरो गई, एक जीरो से एक जीरो गई, तो इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका आंसर आएगा सी ऑप्शन, सी इसमें आपका करेक्ट आंसर आएगा। एक के बाद पॉइंट आ जाएगा, नीचे टेन है, तो आप जो है दो सौ पच्चीस को पांच से गुणा करोगे तो एक हजार एक सौ पच्चीस आएगा और एक के बाद पॉइंट आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी वन, यदि इसको जो है इस प्रकार से लिखा जाता है तो कंप्लेंट का कूट क्या होगा। तो ये आपका जो है किस प्रकार से लिखा गया है, जैसे जी का जो है, जी के बाद क्या आता है, एच आता है, ये आपका लास्ट में लिख दिया, और वाई से पहले क्या आता है, एक्स आता है, तो ये आपका जो है सेकंड यानी जो है ये आगे से सीरीज स्टार्ट हो रही है और ये पीछे से सीरीज स्टार्ट हो रही है। एक बार इसके बाद वाला, फिर उससे अक्षर का, उससे अगले लेटर का जो है उससे पहले वाला, फिर एम के बाद एन आता है और फिर एन के बाद एन से पहले क्या आता है, एम आता है। तो ये इस प्रकार ए के बाद बी आता है, तो इस प्रकार से लिखा है। तो ऐसे सी के बाद, सी के बाद क्या आता है, डी, तो डी आपका जो है लास्ट में है, तो इसमें आपका जो है करेक्ट आंसर आएगा बी। एक ही ऑप्शन में लास्ट में डी दिया हुआ है, तो ये आपका करेक्ट आंसर है, बी इसमें आपका करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये आपका सिंप्लीफाई का क्वेश्चन है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। ये आपके दो टर्म्स दी हुई है, तो आपको जो है ये सोल्व नहीं करना है। आप ये दे रखा है ए प्लस बी का whole square, A plus B का होल स्क्वायर माइनस में ए माइनस बी का होल स्क्वायर और अपॉन में दिया हुआ है ए इंटू बी। केवल आपको ये सिंप्लीफाई करना है। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होगा, A square plus B square plus two A B और माइनस में ए माइनस बी का whole square, A square plus B square minus two A B और अपॉन में दिया हुआ है ए इंटू बी। आप ये माइनस खोलोगे तो ये आपका आ जाएगा A square plus B square plus two A B minus A square minus B square. तो ये प्लस की जगह माइनस हो जाएगा, साइन चेंज हो जाएगा और माइनस का साइन चेंज हो गया क्या आ जाएगा, प्लस का साइन आ जाएगा। तो फिर आपका ये आ जाएगा A square plus B square plus two A B minus A square minus B square और प्लस में टू ए बी अपॉन में ए बी। तो ए स्क्वायर और minus A square cancel, B square minus B square cancel, तो two A B plus two A B four A B upon में ए बी। तो ए बी से ए बी कैंसिल आएगा तो आपका आंसर आ जाएगा फोर। तो बी इसमें आपका करेक्ट आंसर है। आपको ये मल्टीप्लाई और ये इनका स्क्वायर करके नहीं देखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये आपको जो है सिक्सटी और सेवेंटी फाइव के बीच में जितने भी प्राइम नंबर है उनका सम बताना है, उनका जो जोड़ आपको बताना है। तो सिक्सटी के बाद क्या आएगा, सिक्सटी वन, फिर आपका आएगा सिक्सटी सेवन, सेवेंटी वन और सेवेंटी थ्री। तो ये आपका जो है इनका जोड़ बताना है, तो इनका जोड़ आएगा दो सौ बहत्तर। डी इसमें आपका करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट है सिक्सटी एट। सिक्सटी एट में आपको जो है क्वेश्चन मार्क है, इसकी जगह पर क्या आएगा ये आपको बताना है। तो ये आपका सिंपल है, जैसे पहले में प्लस वन हुआ, फिर आपका जो इनका डिफरेंस कितना है तीन, फिर चार पांच का डिफरेंस है, फिर सात का, फिर आपका नौ का, फिर ग्यारह का, तो यानी एक तीन पांच सात नौ ग्यारह नौ ग्यारह, यहाँ पे ग्यारह आया, तो अब क्या आएगा तेरह का। तो तेरह सैंतीस में तेरह ऐड करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा पचास। सी इसमें आपका करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये आपको जो बताना है the lowest common multiple of 24, 36, 40, यानी 24, 36, 40 का आपको लघुत्तम निकालना है, एलसीएम निकालना है। तो 24, 36 और 40 का आपको जो है लघुत्तम निकालना है। तो 2 से आप करोगे 12, 18, 20, फिर आप 2 से करोगे 2 6, 2 9, 2 10, फिर आप करोगे 2 से फिर से कर सकते हो 2 3 जा 6, 9 ये सेम आ जाएगा 5 पे, फिर ये आपका आएगा 3 से 3 1 जा 3 3 जा और 5, ये अब आप 3 और 5 से कर सकते हो, अलग अलग आएगा। तो ये आप जो है इन सभी की मल्टीप्लाई करोगे, तो इन सभी की मल्टीप्लाई करने के बाद 2 इंटू में 2 इंटू में 2 इंटू में 3 इंटू में 3 इंटू में 5, तो इसमें आपका आंसर आ जाएगा, ये आपका आंसर आएगा 360। तो 360 इसमें आपका आंसर आएगा, तो इसमें आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइए, और साथ ही study zone चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल का बटन जरूर दबाएं। और आप, आपके लिए जल्द ही जो है इस पेपर की full answer key भी आने वाली है, इसलिए study zone चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल का बटन जरूर दबाएं। Thank you.